नमस्कार दोस्तों, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम 19 और 20 अप्रैल 2021 के सभी best top current affairs question with point to point section complete करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर फटाफट। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में निम्न में से किस मंत्रालय ने ईट स्मार्ट सिटी चैलेंज और ट्रांसपोर्ट फॉर ऑल चैलेंज को लॉन्च किया है? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा, राइट आंसर इज बी, आवास व शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। कौन है आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय के मंत्री? तो ये है हरदीप सिंह पुरी और इनके द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है? मतलब शहरों में एक खाने पीने का जो कल्चर है उसे स्वच्छ एनवायरनमेंट में बढ़ावा देना, इज स्मार्ट. ठीक है, मतलब जो खाने का तरीका है वो कैसा होना चाहिए सिटीज़ में, स्मार्ट सिटीज़ में अच्छा होना चाहिए, मतलब आधुनिक होना चाहिए। और ट्रांसपोर्ट की जो फैसिलिटीज़ हैं वो भी क्या होनी चाहिए, बदलते वक्त के साथ एनवायरनमेंट फ्रेंडली होना चाहिए, जिससे लोगों को सहूलियत क्या हो सके, ज़्यादा प्राप्त हो सके। तो ये किसने लॉन्च किया है? केंद्रीय आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी के द्वारा। तो ये आपको याद रखना है। आपको एक और चीज़ यहाँ से याद रखनी है, जो आवास एवं शहरी मामलों का मंत्रालय है इसने कुछ ही दिन पहले दो ऐप को लॉन्च किया था, दो पोर्टल को। पहला है ई धरती जियो, ई धरती जियो ऐप, ई धरती जियो ऐप को लॉन्च किया था, और दूसरा था ई संपदा पोर्टल, ई संपदा पोर्टल। ठीक है, तो इन दोनों को आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में इटली ने भारत के किस राज्य में अपना पहला मेगा फूड पार्क प्रारंभ किया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा, इटली ने अपना पहला मेगा फूड पार्क स्थापित किया है गुजरात में। गुजरात के जो मेहसाणा जिला है उसके फणीधर में, किसमें? फनीधर में इसे लॉन्च किया गया है। क्या उद्देश्य है इसका? देखिए, मेगा फूड पार्क में जो होता है फूड की प्रोसेसिंग की जाती है और ये भारत और इटली के संबंधों को कृषि के क्षेत्र में और ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए तथा मजबूत करने के लिए इस प्रोसेसिंग यूनिट की स्थापना की गई है। तो याद रखिएगा, इटली का पहला मेगा फूड पार्क भारत के किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो राइट आंसर होगा हमारा यहाँ पर गुजरात। तो बात कर लेते हैं हम इटली की। देखिए, इटली को क्या कहा जाता है? ये इसे कहा जाता है एड्रियाटिक सागर की रानी। ये है एड्रियाटिक सी और इसे एड्रियाटिक सागर की रानी कहा जाता है। ये है इटली। कैपिटल क्या है? रोम है। करेंसी है इसकी यूरो और प्रेसिडेंट कौन है? सेर्जियो मैट्टोरेला। ठीक है, ये याद रखना है आपको। यहाँ इसके साथ दो पॉइंट और याद रखना है आपको, किससे? इसकी कैपिटल रोम से। रोम में आपको मिलेगा फाओ का headquarter, food and agriculture organisation का हेडक्वार्टर और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का हेडक्वार्टर भी आपको कहाँ मिलेगा? तो ये भी यही मिलेगा, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। ओके, याद रखिएगा 2020 का जो शांति के क्षेत्र का नोबेल प्राइज है वो किसे मिला है? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को ही मिला है। इन दोनों का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा रोम में। क्लियर है? सिसली द्वीप का आप नाम बहुत सुनते हैं। ये जो सिसली आइलैंड है ये भी आपको कहाँ मिलेगा? इटली के पास ही मिलेगा और सर्डीनिया आइलैंड। क्लियर है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, 19 अप्रैल 2021 को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जा रहा है? तो 19 अप्रैल को विश्व भर में मनाया गया कौन सा दिवस? विश्व यकृत दिवस या वर्ल्ड लीवर डे। ठीक है, तो वर्ल्ड लीवर डे लोग जो व्यक्ति हैं उन्हें मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि के प्रति लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए ये दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 19 अप्रैल को मनाया जाता है। ठीक है, ग्लैंड या ग्रंथि कहा जाता है इसे। और जो लीवर का अध्ययन है इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं हेपेटोलॉजी। क्या कहते हैं? हेपेटोलॉजी कहा जाता है। याद रखिएगा किडनी के अध्ययन को। ओके, आरबीसीज का कब्रिस्तान भी क्या होता है? इसी को कहा जाता है। तो ये आप याद रखेंगे। अदर जो ऑप्शन है इन्हें हम देख लेते हैं, सभी इंपॉर्टेंट है। विश्व विरासत दिवस कब मनाया? 18 अप्रैल को। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया? 7 अप्रैल को। विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया गया? तो ये मनाया गया 17 अप्रैल को। तो ये भी आप याद रखेंगे। देख लेते हैं हम अप्रैल के सभी इंपॉर्टेंट डेज। 1 अप्रैल को उत्कल दिवस या ओडिशा दिवस मनाया गया। 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म दिवस या और इसके साथ ही एक और दिवस मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस। 4 अप्रैल को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय खदान या माइंस जागरूकता दिवस। 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस और अंतर्राष्ट्रीय अंतर आत्मा दिवस। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 10 अप्रैल को विश्व हीमो होम्योपैथी दिवस मनाया गया। 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस और 11 अप्रैल को ही विश्व पार्किंसन, ये पार्किंसन एक बीमारी होती है जिससे आपके जो बुढ़ापे में क्या होता है, हाथ पैर में कंपन आ जाता है। ओके, 15 अप्रैल को विश्व कला दिवस और हिमाचल दिवस मनाया गया। 16 अप्रैल को विश्व आवाज दिवस वर्ल्ड वॉइस डे मनाया गया। 17 अप्रैल को विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया गया। 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस मनाया गया। 19 अप्रैल को विश्व लीवर दिवस मनाया गया है। तो ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है द क्रिसमस पिग नामक उपन्यास के लेखक निम्न में से कौन है? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा इसके लेखक कौन है, तो बहुत ही फेमस है जिन्होंने हैरी पॉटर सीरीज को भी लिखा है और इनका नाम क्या है? जेके रॉलिंग। कौन है? जेके रॉलिंग है। इन्होंने ही इस उपन्यास को लिखा है। ठीक है, जो अदर ऑप्शन है तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं हम वन बाय वन। तो नेहा सिंह, इनकी पुस्तक आई थी अभी, कौन सी? Wild and wilful tale of 15 iconic Indian species. ठीक है, world wild and wilful tale of 15 iconic Indian species, तो ये आप याद रखेंगे। समीर सोनी की बुक आई थी my experience with silent, my experience with silent. और नितिन गोखले की कौन सी आई थी? तो इनकी बुक आपको अच्छे से याद रखना है। इन्होंने जो गोवा के पूर्व सीएम और हमारे पूर्व रक्षा मंत्री रह चुके थे कौन, मनोहर पर्रिकर, उनके ऊपर लिखा है brilliant mind and simple life, brilliant mind and simple life. Okay, clear है? तो ये सभी बुक्स याद रखिएगा, करंट की दृष्टि से सभी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किसने Emilia Romagna Formula One Grand Prix 2021 को जीत लिया है? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा मैक्स वेस्टरप्पन। मैक्स वेस्टरप्पन ने Emilia Romagna Formula One race को जीत लिया है। ये किस कार कंपनी के ड्राइवर है? तो ये रेड बुल के ड्राइवर, याद रखिएगा किसके हैं, रेड बुल के ड्राइवर। और किस देश से हैं ये? तो ये नीदरलैंड के निवासी हैं। कौन? मैक्स वेस्टरप्पन। दूसरे स्थान पर रहे इसमें लुइस हैमिल्टन। लुइस हैमिल्टन किस कार कंपनी के ड्राइवर हैं? तो ये मर्सिडीज के ड्राइवर हैं। और कहाँ के हैं? तो ये यूके के हैं। ठीक है, आप जितनी भी फार्मूला वन रेस अभी तक देखेंगे उसमें आपको दो नाम बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगे, एक मैक्स वेस्टरप्पन और लुइस हैमिल्टन। ओके, तो अच्छे से याद रखिए कि किस कार कंपनी के ड्राइवर हैं और किस देश से हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। अप्रैल 2000, अभी अप्रैल के स्टार्टिंग में ही हुई थी बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2021। तो बहरीन जो ग्रैंड प्रिक्स 2021 हुई थी उसके विजेता कौन थे? तो लुइस हैमिल्टन थे। ओके, ये भी याद रखिएगा, एमिलिया रोमाग्ना। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2000 Q2 2021, ये दो दूसरी बार आई है, साल में दो बार इसे जारी किया जाता है। भारत की रैंक क्या रही? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा भारत की रैंक रही है 84, इससे पहले थी 85। तो क्या होता है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में? हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में देखा जाता है कि किस देश के जो पासपोर्ट है कितना ज़्यादा स्ट्रांग है। इसका मतलब है जिस देश का पासपोर्ट जितना स्ट्रांग होगा वहाँ के नागरिक उतने अधिक देशों की यात्रा कर सकेंगे। ओके, तो यहाँ पर भारत की रैंक तो 84 रही। इस दृष्टि से भारत के जो नागरिक हैं वो कितने देशों की यात्रा कर सकते हैं? 58 देशों की यात्रा कर सकते हैं भारतीय पासपोर्ट के साथ। ठीक है, वीजा मुक्त स्कोर जो रहेगा वो आपका क्या है, अट्ठावन देशों के साथ। तो ये जो आंकड़े हैं ये वर्ल्ड एयर ट्रांसपोर्ट जो एसोसिएशन है उससे एकत्र किए जाते हैं और उसके आधार पर ये लिस्ट जारी की जाती है। टॉप पर कौन रहा? टॉप पर इसमें बहुत सालों से जापान ही बना हुआ है। जापान के नागरिकों के पास जो जापान का पासपोर्ट होता है उसके बेस पे वो विश्व के एक सौ तिरानवे देशों की यात्रा कर सकते हैं। जो दूसरे स्थान पर इस लिस्ट में सिंगापुर है, सिंगापुर के यात्री एक सौ बानवे देशों की यात्रा कर सकते हैं। और तीसरे स्थान पर जर्मनी और दक्षिण कोरिया दोनों ही एक साथ है और यहाँ के नागरिक एक सौ इक्यानवे देशों की यात्रा कर सकते हैं। तो ये आप याद रखेंगे। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में एशियन वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप में 119 किलोग्राम भार उठाकर क्लीन एंड जर्क में नया विश्व रिकॉर्ड निम्न में से किसके द्वारा बनाया गया? तो भारतीय हैं ये कौन है? मीराबाई चानू। मीराबाई चानू के द्वारा ये नया विश्व रिकॉर्ड बनाया गया है। इन्होंने कितना भार उठाया? तो इन्होंने 205 वर्ग किलोग्राम भार उठाकर क्या जीता है? इस प्रतियोगिता में सिल्वर मेडल जीता है और एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। तो आपको याद रखना है मीराबाई चानू कहाँ से है, किस राज्य से है? ओडिशा से। क्लियर है? नेक्स्ट ये याद रखिएगा कि इस प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया गया? एशियन वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021, तो ये कजाकिस्तान में इसका आयोजन किया गया है। कहाँ पर? कजाकिस्तान में। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किसने कर्नाटक राज्य में स्थित 32 मेगावाट अक्षय ऊर्जा परियोजना खरीदने के लिए क्लीन मैक्स कंपनी के साथ समझौता किया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा फेसबुक। फेसबुक के कौन है? संस्थापक और सीईओ मार्क जुकरबर्ग हैं और इन्होंने भारतीय राज्य कर्नाटक में स्थित 32 मेगावाट की अक्षय ऊर्जा परियोजना को खरीदने के लिए समझौता किया है। उसका उद्देश्य क्या है? तो जो फेसबुक का एशियाई डाटा सेंटर है जो 2022 से प्रारंभ होगा, एशियाई डाटा सेंटर 2022 से प्रारंभ होगा, उसके लिए इसका उपयोग, यहाँ से जो एनर्जी बनेगी उसका उपयोग उस एशियाई डाटा सेंटर में किया जाएगा। ओके, तो ये याद रखेंगे आप लोग। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न में से कौन सा देश विश्व टेबल टेनिस चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है करेगा। 2020 में पेंडेमिक की वजह से जो विश्व टेबल टेनिस प्रतियोगिता है, चैंपियनशिप है, इसे रद्द कर दिया गया था। ये कहाँ होने वाली थी? तो ये होने वाली थी दक्षिण कोरिया में। ठीक है, कहाँ होने वाली थी? दक्षिण कोरिया के बुसान में होने वाली थी, लेकिन इसे रद्द कर दिया गया। अब इसका 2021 में आयोजन किया जाएगा। तो 2021 में कहाँ आयोजन होगा? अमेरिका। 2021 में इसका आयोजन अक्टूबर नवंबर 2021 में अमेरिका के ह्यूस्टन में इसका आयोजन किया जाएगा। कहाँ पर? ह्यूस्टन में। तो ये आप याद रखेंगे। वर्ल्ड टेबल टेनिस फेडरेशन का हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? तो याद रखिएगा लुजान स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा। किसका? टेबल टेनिस फेडरेशन का। और टेनिस फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा? सिर्फ हम अगर ले टेनिस फेडरेशन की बात करें तो टेनिस फेडरेशन का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा लंदन में। ओके, तो कंफ्यूज मत होइएगा, क्लियर कट याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप हमें सभी Social Media प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्राप्त हो जाएगा। इस लेक्चर और इससे पहले के किसी भी लेक्चर की पीडीएफ फाइल के लिए आप ज्वाइन कीजिए हमारा टेलीग्राम चैनल, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्राप्त हो जाएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए तो देखते हैं पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन। हाल ही में ग्लोबल स्मार्टफोन ब्रांड टेक्नो ने आयुष्मान खुराना को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, याद रखिएगा। सोनू सूद को पंजाब सरकार ने पंजाब कोविड 19 वैक्सीन जागरूकता अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। हाल ही में राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की है? पीयूष गोयल ने की है, जो क्या है, केंद्रीय उपभोक्ता मामलों के मंत्री भी हैं और केंद्रीय रेल मंत्रालय के मंत्री भी हैं। ठीक है, जलीय खेती, जो जल में की जाने वाली खेती है, करने वाले किसानों को सशक्त बनाने के लिए केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा ई सांटा एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया था। हाल ही में अपनी तरह का पहला भुगतान समाधान की पेशकश करने के लिए मास्टर कार्ड के साथ समझौता आरबीएल बैंक के द्वारा किया गया। इस बैंक का मुख्यालय आपको मिलेगा मुंबई में। इसके सीईओ हैं विश्ववीर आहूजा और इसकी टैगलाइन क्या है? अपनों का बैंक। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे। वर्ष 2024 के ओलंपिक का आयोजन कहाँ होगा? पेरिस में होगा। और 2026 के जो ओलंपिक है उनका आयोजन कहाँ होगा? इटली के रोम में होगा। UNESCO financial action task force FATF और organisation for economic cooperation and development OECD के हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेंगे? पेरिस, फ्रांस में मिलेंगे। ला पेरिस नौसैनिक अभ्यास का आयोजन फ्रांस के द्वारा किया ज, किया गया कहाँ पर, जिसमें भारत ने भी भाग लिया। तो याद रखिएगा, ला पेरोज नौसैनिक अभ्यास किन देशों के मध्य होता है? भारत और फ्रांस के मध्य। ओके, एक्स डेजर्ट नाइट 2021 अभ्यास भारत और फ्रांस के मध्य आयोजित किया गया था। ठीक है, ईयर के स्टार्टिंग में ही हुआ था। और कौन-कौन से अभ्यास होते हैं भारत और फ्रांस के बीच में? तो शक्ति अभ्यास होता है, वरुण होता है, गरुण होता है। क्लियर है, याद रखना। हाल ही में फ्रांस ने 15 साल से कम उम्र के बच्चों से दुष्कर्म को दंडनीय अपराध बताते हुए कानून पारित किया। इससे पहले फ्रांस में ये दंडनीय अपराध नहीं था और इसकी सजा कितनी होगी? 20 साल तक की इसकी सजा का प्रावधान किया गया है। उत्तर प्रदेश के नए मुख्य न्यायाधीश, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, संजय यादव बने हैं। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डे है। विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 10 नवंबर को। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाते हैं हम? 28 फरवरी को। विश्व महिला सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? 25 नवंबर को। विश्व डाक दिवस कब मनाते हैं? 9 अक्टूबर को। विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? 28 जुलाई को। तो ये डे वो हैं जो आपसे एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और इसी तरीके के 2 से 3 डे हम रोज कंप्लीट करा करेंगे पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन में। ओके, 19 अप्रैल 1975 को भारत का पहला उपग्रह कौन सा था? आर्यभट्ट सोवियत संघ की सहायता से लॉन्च किया गया था। यह कॉस्मोस थ्री एम रॉकेट से लॉन्च किया गया था। ओके, याद रखना। हाल ही में हिंदी भाषा के प्रसिद्ध साहित्यकार डॉक्टर नरेंद्र कोहली का निधन हो गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इन्हें क्या कहा जाता है? आधुनिक भारत के तुलसीदास के उपनाम से जाने जाते थे कौन? नरेंद्र कोहली। 2012 में इन्हें व्यास सम्मान मिला, 2017 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। 22 अप्रैल 2021 को, 22 अप्रैल को हम कौन सा दिवस मनाते हैं? विश्व पृथ्वी दिवस। ओके, याद रखिएगा। लॉन्च होने वाले नासा के स्पेस एक्स क्रू 2 मिशन में 4 अंतरिक्ष यात्री होंगे। ओके, और नासा इसको जो लॉन्च है, ये मिशन है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में 4 यात्रियों को भेज रहा है। तो यहाँ पर नासा और स्पेस एक्स जो एलन मस्क की कंपनी है, ये दोनों मिलकर इसे क्या दे रहे हैं? अंजाम दे रहे हैं। तो ये भी आप याद रखेंगे।
हाल ही में एडोब, एडोब का नाम सुना होगा, जिसको पीडीएफ बनाई जाती है। पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। ओके, जो आपको इस लेक्चर्स की भी पीडीएफ मिलेगी तो इसे इसकी फुल फॉर्म याद रखिएगा, एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो एडोब जो पीडीएफ है इसके सह संस्थापक रहे चार्ल्स चक गैस्की का क्या हो गया है? निधन हो गया है। ओके, और इसके वर्तमान में, एडोब के वर्तमान में सीईओ कौन है? तो सीईओ मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भारतीय मूल के हैं। कौन? शांतनु नारायण। कौन है? शांतनु नारायण। ओके, तो याद रखेंगे। जस्ट डायल कंपनी के द्वारा भारत में अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? रणवीर सिंह को बनाया गया है। केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल के द्वारा पहली ऑनलाइन रामायण प्रदर्शनी का उद्घाटन किया गया। और जो प्रहलाद सिंह पटेल है ये मध्य प्रदेश के दमोह से क्या है? लोकसभा सांसद है, तो याद रखिएगा। सिटी बैंक के द्वारा, सिटी बैंक अमेरिका का बैंक है, ये विदेशी बैंक है भारत में। सिटी बैंक के द्वारा भारत में अपना कंज्यूमर बैंकिंग बिजनेस बंद करने का निर्णय लिया गया। देखो, सिटी बैंक के द्वारा सिर्फ अकेले भारत में ही नहीं, विश्व के तेरह देशों में अपना कंज्यूमर बैंकिंग बिजनेस बंद करने की घोषणा की गई है। जो सिटी बैंक है इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? न्यूयॉर्क अमेरिका में। हाल ही में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने पाकिस्तान की टीम को, मोस्ट इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा, पाकिस्तान की टीम को वीजा जारी करने पर सहमति हुआ है। ठीक है, ये बोर्ड कब के लिए? अक्टूबर नवंबर 2021 में जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा उसके आयोजन में पाकिस्तानी टीम भारत आ सकती है, ये बीसीसीआई ने मंजूरी दे दी है। ठीक है, बीसीसीआई की स्थापना कब हुई थी? 1928 में। हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? मुंबई में। और इसके 39वें क्रम के अध्यक्ष कौन है? सौरभ गांगुली हैं। और इसके सचिव कौन है? तो जय शाह हैं। ओके, ये सब इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, याद रखेंगे आप लोग। ओके फ्रेंड्स, आपसे कल पूछा गया था प्रति वर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व स्वास्थ्य दिवस डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मनाया जाता है प्रतिवर्ष 7 अप्रैल को। Right answer is C. Okay, तो देख लेते हैं हम, 1948 में 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना की गई थी। डेट अच्छे से याद रखिएगा। जबकि इस दिवस को जब मनाना शुरू किया गया तो कब से हुआ है? 1950 से। तो जो विश्व स्वास्थ्य संगठन के जो सदस्य देश हैं 1950 से विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष 7 अप्रैल को मना रहे हैं। और 2021 में इसकी थीम क्या है? तो इसकी थीम इंपॉर्टेंट है। 2021 में इसकी थीम है एक निष्पक्ष और स्वस्थ दुनिया का निर्माण करना। कोविड नाइन्टीन में इसकी जो थीम है और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। ओके फ्रेंड्स, आज का आपका क्वेश्चन है, खजुराहो अंतर्राष्ट्रीय नृत्य महोत्सव प्रतिवर्ष निम्न में से किस राज्य में आयोजित किया जाता है? खजुराहो नृत्य महोत्सव से जुड़ी हुई जो भी इंफॉर्मेशन आपको पता है वो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। प्रयास कीजिए आंसर करने का, आप लोगों को अच्छा लगेगा और आपके और हमारे बीच में इंटरेक्शन बढ़ेगा। Okay friends, thanks for watching and take care.